हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Technical analysis को। हालांकि आज ज़्यादा न्यूज़ेस नहीं है, मतलब एक ही न्यूज़ है, वो भी आउट ऑफ द क्रिप्टो। तो अगर आपको पसंद आए तो रुक सकते हो, डेफिनेटली देख सकते हो, नहीं तो सिर्फ टीए रहने वाला है आज के इस वीडियो के अंदर। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अबाउट द बिटकॉइन। तो सबसे पहले अगर हम लोग लिक्विडेशंस की बात करें तो हाँ, आज मार्केट में अच्छे खासे लिक्विडेशंस हुए, हालांकि उतने बड़े लेवल पर नहीं हुए, 15 मिलियन के लिक्विडेशंस हैं। हम लोगों को आजकल थोड़ा बड़े फिगर्स बिलियंस की लिक्विडेशन की आदत हो गई है, तो वो तो यहाँ पे नहीं हुए, लेकिन लॉन्ग के लिक्विडेशंस थोड़े हमें ज़्यादा इस टाइम पे देखने को मिले। बिटमैक्स में शॉर्ट के भी यहाँ पे हुए हैं। एंड अगर लॉन्ग शॉर्ट के रेशियोज की बात करें पिछले 24 आवर्स में तो ऑलमोस्ट ये 50% का रेशियो रहा है। एंड अगर आप शॉर्ट टर्म देखें, अगर अभी 5 मिनट के अंदर, तो लॉन्ग्स थोड़े से बढ़ना स्टार्ट हुए हैं मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम को कॉइन ग्लास के ऊपर जाके चेकआउट कर सकते हैं, जैसे आपको अलग अलग एक्सचेंजेस के आइडिया यहाँ पे लग जाएगा। वहीं पे हम लोग बात कर लेते हैं अबाउट द बिटकॉइन. तो बिटकॉइन बेसिकली थोड़ा सा नीचे की तरफ आया है। एक्सपेक्टेशन तो यही थी जो हम लोग इस टाइम से देख रहे थे कि प्राइस पहले नीचे की तरफ आए, बट क्योंकि यहाँ पे एक पैटर्न बना था और इस पैटर्न के अकॉर्डिंग प्राइसेस ने ब्रेकआउट भी लिया है, बट यहाँ पर एक सस्टेनेबल ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिल रही है बिटकॉइन में। हालांकि मैं बिटकॉइन पे बेयरिश हूँ, मैं इसी वाले फॉर्म को ऑलरेडी यहाँ पे ट्रेड कर रहा हूँ बहुत टाइम से। तो अगर आप टेलीग्राम में हो तो आप देख सकते हो कि ऑलरेडी हम लोग बिटकॉइन के शॉर्ट्स को यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। और इसी के साथ अगर चार्ट्स की भी बात करें तो ये वाला ट्रेड हम लोगों का ऑलमोस्ट कह सकते हैं लगभग लगभग थोड़े दिन पहले से ओपन है, तो 24 23 के आसपास है, और जहाँ पे ये ट्रेड अभी भी कंटिन्यू रन हो रहा है। और इसका ये जो सपोर्टिव लेवल है अराउंड 22,000, ये ब्रेक होता है तो और ज़्यादा नीचे तक हम इस ट्रेड को कंटिन्यू यहाँ पे करने वाले हैं। तो ये सारे ट्रेड्स मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बताए हुए थे। अगर किसी ने भी ये वाला एंट्री ली होगी तो माइट भी उनके लिए एक बेनिफिशियल होगा, क्योंकि यही ट्रेड अभी हमारा कंटिन्यू हो रहा है। तो ये ट्रेड था लगभग 23 जनवरी का, और अभी के हिसाब से देखें आज 25 जनवरी को हमारा ट्रेड ऑलमोस्ट यहाँ पे सक्सेसफुल चल रहा है। तो अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो, ज्वाइन कर लो, आपको बेनिफिशियल रहेगा। कोर्स में आना चाहते हो तो कोर्स के अंदर भी इनरोल कर सकते हो, जिससे आप ये टेक्निक सारी सीख पाओगे कि कैसे प्राइसेस को एक स्मॉल टाइम फ्रेम में भी अच्छे से देखा जाता है। प्रीमियम ग्रुप में अंदर आना चाहते हो जहाँ पे हम कॉल्स देते हैं, वहाँ पे भी आप आ सकते हो, लेकिन वहाँ पे लिमिटेड कॉल्स होते हैं। मंथ में अराउंड 10-12 के आसपास ही कॉल्स हो पाते हैं, किसी किसी मंथ में 6 कॉल भी हो सकते हैं। तो टोटली डिपेंड करता है कि मार्केट हमें कितनी कॉल्स वहाँ पे प्रोवाइड करा रहा है। एंड ऑलमोस्ट ये सारी चीज़ें मैंने प्रीमियम से दी है, तो आप देख सकते हैं कि पहले वहाँ जो सिग्नल्स हैं वो वहाँ पे मिल जाते हैं। चलिए वापस आते हैं बिटकॉइन के ऊपर। बिटकॉइन अभी इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा फॉलो कर रहा है। अगर आप इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा अप डाउन करोगे तो हाँ, बिटकॉइन इसको फॉलो बैक कर रहा है। बट अभी भी हम ये एक्सपेक्ट करें कि मार्केट अगर अपने सपोर्ट जो कि 22,200 के आसपास है इसको लूज करता है, तो ये वाला जो हमने फॉर्मेशन पहले भी यहाँ पे बनाया हुआ था, मार्केट इसको टेस्ट करेगा, फिर भले यहाँ से पंप होता है डंप होता है, वो आने वाले दिनों के अंदर हम इसको चेक भी कर सकते हैं। बिटकॉइन डोमिनेंस की अगर बात करें तो डोमिनेंस फाइनली इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर गई। जैसे मैंने कल भी आपसे बात की थी कि मार्केट अगर ट्रेंड लाइन और रेजिस्टेंस को ब्रेक करती है तो डोमिनेंस यहाँ पे बुलिश होगी। इसका सिंपल सा मतलब है कि जो अल्ट कॉइन है बीटीसी पेयर में खासतौर पे वो यहाँ पे डंप करने वाले हैं। और यहाँ पर अभी देखो डेली में तो इतना कंफर्मेशन नहीं मिला है, हमें 1 आवर में डेफिनेटली मिल रहा था, बट इसके पास गैप बहुत ज़्यादा है। तो अगर डोमिनेंस एकदम सडनली इंक्रीज कर पाती है इस पॉइंट पे तो यहाँ पर आप ये बोल सकते हैं कि जो डोमिनेंस है वो अल्ट्स को यहाँ पे नहीं चलने देगी। अल्ट्स के अंदर आपको करेक्शन मिलेगा बीटीसी पेयर में और यहाँ पर जो डोमिनेंस है वो पंप होगी। करंट सपोर्ट जो है डोमिनेंस का वो है 43.88 के आसपास, यानी कि इसके नीचे आता है। देन फिर बिटकॉइन के अंदर करेक्शंस या फिर शॉर्ट पोजीशंस ज़्यादा हमें देखने को मिलने वाली है। वहीं पे अगर हम लोग डोमिनेंस देखते हैं अल्ट कॉइन की, इसके अंदर कोई खास मोमेंटम नहीं आया, लेकिन अभी रेजिस्टेंस है, तो हम वेट करें कि इस रेजिस्टेंस पे मार्केट क्या रिएक्शन देता है, क्या इसको रिजेक्शन देगा या फिर प्राइसेस को नीचे की तरफ डंप यहाँ पे करने वाला है। वहीं पे बात कर लेते हैं इथेरियम के बारे में। तो इथेरियम फाइनली अपने बेस पे आ चुका है, जो बेस हम लोगों ने कल भी बात करी थी मार्केट के अंदर। हालांकि यहाँ पे प्राइसेस बुलिश पैटर्न डेफिनेटली बना रही है, लेकिन इसी पूरे लाइन ने इसको रेजिस्टेंस दिया है और ये वाला जो बेस है जिसको हम लोग देख रहे थे ऑलमोस्ट इसको मार्केट ने टच किया है। हालांकि एक्चुअल सपोर्ट ये वाला है, मैंने थोड़ा सा ऊपर लगा दिया था, तो ये है 1500 टू 1520, यानी कि ये सपोर्ट है जहाँ से आ, ये हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में जो प्राइसेस हैं वो थोड़ा सा पुल बैक लेने की कोशिश करें लाइक दिस, और अगर यहाँ से फिर से कोई रिजेक्शन आता है तो प्राइसेस इसको ब्रेक करके नीचे की तरफ भी जा सकती हैं। तो मैं यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म पुल बैक तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो छोटा भी हो सकता है थोड़ा बड़ा हो सकता है। उसके बाद देखना पड़ेगा कि ये जो सपोर्टिव जोन है ये कितना होल्ड कर पाता है। अगर ये होल्ड नहीं करता है तो प्राइसेस में हमें करेक्शंस देखने को मिल सकते हैं। हालांकि यहाँ पे जो बुल फ्लैग था वो ब्रेकआउट ही नहीं हुआ, तो उसको तो हम बिल्कुल भी काउंट नहीं कर सकते कि प्राइसेस यहाँ से अपसाइड क्लाइंब कर पाए, और डेफिनेटली हमें प्राइसेस में वैसे भी गिरावट देखने को मिल रही है। तो अगर कुछ भी प्राइसेस यहाँ पर एक डबल बॉटम फॉर्म कर लेती है देन ये थोड़ा डिफरेंशिएट होगा, लेकिन इस सपोर्ट को अगर लूज कर जाती है फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर के, देन प्राइसेस जो है इथेरियम में वो शॉर्ट के लिए मिलेंगे और लगभग हम थर्टीन हंड्रेड तक का शॉर्ट जो है वो यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं लाइट कॉइन के बारे में, तो लाइट कॉइन ने एक अच्छा मोमेंटम डेफिनेटली दिया था, जिससे हमारे पास टारगेट 106 के आसपास है। प्राइसेस अभी इंक्लाइन करें और ये वाली ट्रेंड लाइन की अगर हम बात करें तो प्राइसेस अभी भी इसके आसपास ही थोड़ा रिस्पेक्ट कर रही हैं। तो जो बेस है वो 84 का है, जैसे मैंने बताया कि स्टॉप 80 के नीचे रख के चलना है, कुछ भी होगा तो हम एग्जिट यहाँ पे हो पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं बाइनेंस कॉइन के बारे में। तो बाइनेंस कॉइन में कल जब पंप आया था तब हम लोगों ने इसकी बात करी थी कि हमें यहाँ पे ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट चाहिए, जो हम लोगों को इस पॉइंट पे बिल्कुल भी नहीं मिला। प्राइसेस नीचे आए हैं, यहाँ पे आपके साथ रेजिस्टेंस बनाया है और प्राइसेस ने गिरावट हमें देखने को मिली है। तो अभी के स्कोर के अकॉर्डिंग देखें तो प्राइस गिर, गिर चुकी है, तो मेरे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि प्राइस अगर दोबारा पंप लेती है, क्योंकि थोड़े से लॉन्ग पोजिशन यहाँ पे बन सकती हैं, तो प्राइस इस तरीके का एक मोमेंटम हमें दे पाएंगी। तो ये मोमेंटम अगर हम लोगों को मिलता है तो प्राइसेस में आप दो चीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हो। पहला तो ये वाला ट्रेंड लाइन से भी रिजेक्शन हो सकता है, या फिर प्राइस यहाँ पे थोड़ा सा स्पाइक करके अप डाउन कर सकती हैं चीज़ों को। और अगर आप आर एस आई देखोगे तो माइट भी यहाँ पे आपको कुछ डाइवर्जेंस देखने को मिल जाए, तो उसके अकॉर्डिंग भी आपको एक ट्रेड यहाँ पे देखने को मिल सकता है। बट ये मेरी एक्सपेक्टेशन है, जहाँ पे थोड़ा सा प्राइस अगर पंप करता है 310 या 315 के बीच में, तो हम दोबारा शॉर्ट के बारे में प्लान आउट कर सकते हैं। लेकिन अभी तक यहाँ पर इतना कंफर्मेशन नहीं मिला है, इसलिए सबसे सेफ स्टॉप लॉस हमारा 279 यानी कि 280 डॉलर के नीचे रहने वाला है। इसके नीचे अगर बीएनबी जाता है देन फिर वो प्योर शॉर्ट होगा, यहाँ पे फिर हम लॉन्ग की बात शायद ही कर पाए, क्योंकि फिर बीएनबी में हम लोगों को कहीं ना कहीं एक अच्छा शॉर्ट पोजीशन देखने को फिर मिल सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में। एक्सआरपी ने ब्रेकआउट डेफिनेटली दिया था, बट माइट भी हम लोगों के स्टॉप्स यहाँ पे हिट हुए होंगे अगर हमने कोई भी लॉन्ग पोजीशन ओपन की है। और अभी ये थोड़ा सा क्रूशियल जोन है, नहीं, अभी स्टॉप हिट नहीं हुआ है 0.39। तो यहाँ पर क्रूशियल जोन इसलिए क्योंकि ये ब्रेक होगा तो हम लोगों को करेक्शन थोड़े से यहाँ पे देखने को मिलेंगे एक्सआरपी के अंदर। हालांकि एक्सआरपी का ये वाला जो लेवल है यही हमारा एक मैसिव सपोर्ट है 0.37 का, ये एक लोकल सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है यहाँ पर। आ, तो यहाँ पर अगर प्राइस सपोर्ट लेते हैं तो माइट भी शायद हेड एंड शोल्डर बनाने के लिए प्राइस को इस तरह थोड़ा मोमेंटम ले और एक हेड एंड शोल्डर का फॉर्मेशन यहाँ पे हो सकता है जो आने वाले एक या दो दिन के अंदर ही कंफर्म यहाँ पे हो पाएगा। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं डॉट के बारे में। तो डॉट ने हमारे टारगेट को कंप्लीट नहीं करा है, ऑलमोस्ट 6.8 के आसपास जाके डॉट वापस से रिजेक्ट यहाँ पे हो चुका है। अगर मैं इस वाले पूरे चार्ट को दोबारा से रिमूव कर दूँ तो यहाँ पर हमें एक चीज़ समझ आएगी। अगर हम लोग थोड़े से बड़े टाइम फ्रेम में आते हैं इस पॉइंट पे वापस से, तो यहाँ पर हम लोगों ने जो आ, कह सकते हैं कि जो नीचे की तरफ एक चैनल का फॉर्मेशन देखा था इस जगह से, बस उसके रिट्रेसमेंट का यहाँ पे शायद वेट हो सकता है जो कि डॉट करने की कोशिश कर रहा है। तो इस वाले जोन पे अगर हम पिछले सपोर्ट से देखें तो ये वाला वो फुल्ली जोन है जो मार्केट यहाँ पे ट्रेड हो रहा है, बट इसके अकॉर्डिंग मैं नहीं देख रहा हूँ चीज़ों को। मैं अगर यहाँ पे फोर आवर के अंदर आऊँ तो हमें एक चीज़ यहाँ पे क्लियर समझ आएगी कि डॉट का जो मैसिव सपोर्टिव जोन है वो अराउंड 5.5 5.7 पे है, यानी कि अगर प्राइसेस यहाँ तक इंक्लाइन कर जाते हैं देन चांसेस होंगे कि मार्केट यहाँ से रिवर्स या ऐसी कोई कंडीशन लाइक समथिंग कुछ इस तरीके से मोमेंटम दे सकता है। अब इसके नीचे गया तो इसके नीचे हम क्लियर कट शॉर्ट करेंगे, लेकिन अभी के लिए जो मेरा सपोर्टिव जोन है वो ये वाला है। और इसके बाद अगर प्राइसेस पंप करना स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट टारगेट हम लोगों के पास अराउंड 7.3 का रहेगा और मेजर टारगेट हम लोग यहाँ पे 9.6 डॉलर का लेके चल सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म में अल्ट्स जो है वो करेक्शन यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं नियो के बारे में। तो नियो में डेफिनेटली हम लोगों का स्टॉप हिट हुआ होगा क्योंकि प्राइसेस ने इसको ब्रेक भी किया, अच्छे से रिट्रेसमेंट भी किया, उसके बाद भी नीचे प्राइस आए। तो अगर हम लोगों ने कोई भी नज़दीक में स्टॉप लॉस लगाया तो हाँ यहाँ पे हमारा एक स्टॉप हंट हुआ है। इसके बाद प्राइसेस दोबारा नीचे की तरफ आ गए और ये प्राइसेस जो हैं ये थोड़े से नीचे आ सकते हैं लाइक 7.4 टू 7.3। उसके बाद इसमें जो भी चेंजेस होंगे वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो फिलहाल में मैं इस वाले को हटा देता हूँ और यहाँ पर ये बाद में एक राइजिंग चैनल या अपर चैनल की तरह बन गया है, तो वो थोड़े टाइम बाद की डेवलपमेंट है जिसके बाद हमें प्राइसेस में करेक्शंस मिले। और करंट सपोर्टिव जोन की अगर बात करें तो वो इसी लेवल पे है 7.3 के आसपास, तो यहाँ से जो प्राइसेस हैं उसमें एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अब बात करते हैं हम लोग कार्डेनो के बारे में। तो कार्डेनो में बेसिकली प्राइस का जो मोमेंटम था वो अच्छा खासा बुलिश था। प्राइसेस में हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा, बट प्राइस ने कोई भी ब्रेकआउट नहीं दिया है। और प्राइसेस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो जो सपोर्टिव जोन था 0.36 का वो यहाँ पे प्राइस ब्रेक कर गया, जिससे कि हमारा एक स्टॉप कार्डेनो के अंदर भी हिट यहाँ पे हुआ होगा। अब अगर ढंग से हम लोग इस चीज़ को देखने की कोशिश करें तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वापस से सभी कॉइन की तरह कि कार्डेनो थोड़ा पंप कर सकता है, इस रेजिस्टेंस पे आए, देन माइट भी हम लोगों को शॉर्ट पोजीशन मिलती है। तो दोबारा से जो 0.32 के आसपास का लेवल है ये हमें एज अ सपोर्टिव जोन की तरह यहाँ पे देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट पे बात करते हैं चेन लिंक के बारे में। चेन लिंक में ऑलरेडी हम लोग बियरिश थे क्योंकि जिस तरीके का पैटर्न बना था प्राइसेस इसको ब्रेक कर चुके हैं, सपोर्टिव जोन लाइक 6.2 के आसपास है तो वहीं पे लेके चलेंगे। नेक्स्ट पे हम लोग बात करते हैं मैटिक में। तो मैटिक में कोई भी ब्रेकआउट नहीं हुआ है। जो ट्रेंड लाइन मैंने कल लगाई थी लगभग उस तक प्राइस आ गया, जैसा हमने एक्सपेक्ट भी किया था कि प्राइस यहाँ पे आ सकता है। और इसके बाद अगर प्राइस को पंप करना है, डंप करना है, वो सारा इसी पोजीशन के हाथ में होगा। एंड करंटली अगर हम देखने की कोशिश करें मैटिक के अंदर तो लगभग लगभग यहाँ पे बहुत बड़ी एक रेंज है और इसका जो सेकंड सपोर्टिव जोन है वो लगभग 0.89 के आसपास है। इसके नीचे ही फिर हम लोग शॉर्ट के बारे में कुछ सोच सकते हैं, नहीं तो फिर जब तक प्राइसेस यहाँ ऊपर की तरफ या फिर जोन पे तब तक हम थोड़ा लॉन्ग को ही प्रीफर करेंगे मैटिक के अंदर। तो मैटिक में अभी हम कह सकते हैं कि सपोर्ट जोन के आसपास यहाँ पे चल रहा है। नेक्स्ट पे बात करते हैं माना के बारे में। माना के अंदर भी करेक्शंस स्टार्ट हुए हैं। प्राइसेस इसका तो ऑलरेडी हमें पता था कि ये कम से कम इसको टेस्ट करेगा, बट यहाँ पे आज इसको ऑलरेडी ब्रेक कर गया है, तो ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है जहाँ से हमें शॉर्ट मिल सकता है। एंड सेकंड सपोर्टिव जोन जो है वो अराउंड 0.55 के आसपास हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एंड लास्ट में बात करते हैं सैंड के बारे में, तो सैंड का चार्ट भी लगभग सेम है। कल भी मैंने आपको कहा था कि इसका डिसीजन बाद में लेंगे जब प्राइस यहाँ पे आके कुछ रिएक्शन देगा, और यहाँ पे हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो प्राइस अगर थोड़ा सा अप होते हैं तो भी आई थिंक ये इस तरीके का मोमेंटम दे सकता है, या फिर इसी पॉइंट को अगर रेजिस्टेंस बनाते हैं तो हम शॉर्ट के बारे में प्लान कर सकते हैं। अभी भी हम माना और इसमें डायरेक्टली नहीं घुसेंगे, थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे डिटेल के अंदर, क्योंकि प्राइसेस को ना एक कह सकते हैं कि एक सपोर्ट जोन यहाँ पे भी मिल रहा है 0.65, तो अगर यहाँ से बहुत ज़्यादा नहीं गिरा, इसी जोन से आके बाउंस हो जाता है तो भी हमारे लिए प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर प्राइस पहले ऊपर जाता है और फिर नीचे आता है तो ये वाला सपोर्ट जोन माइट भी इसको टेस्ट कर सकता है। तो हम थोड़ा सा इस हिसाब से प्लान करेंगे और इन फ्यूचर हो सकता है कि ये इस तरीके का कोई सा चैनल फॉर्म करने की कोशिश कर रहा है जो बड़ा वाला हो सकता है, जिसको हम एक या दो दिन के अंदर कंफर्म थोड़ा सा कर सकते हैं कि प्राइसेस में क्या मोमेंटम आ रहा है। तो साइड में अभी एंट्री नहीं है, लेकिन अगर हम कोई एंट्री सोचते हैं तो सिक्स पॉइंट सिक्स टू या सिक्स नाइन के आसपास आने के बाद ही उस चीज़ को डिसाइड यहाँ पे कर पाएंगे। तो ये थी दोस्तों ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट के अपडेट्स अबाउट द कॉइन्स। अब आज की बात कर लेते हैं न्यूज़ के बारे में। तो बेसिकली न्यूज़ निकल के आ रही है adani group की तरफ से, जहाँ पे हिंडनबर्ग रिसर्च करके एक फर्म है जिसको मैंने गूगल किया तो पता पड़ा कि ये फाउंड हुई थी 2007 में, पांच एम्प्लॉई हैं जो कि कॉर्पोरेट फ्रॉड्स और बाकी सारी चीज़ों को थोड़ा बहुत देखती है। तो इन्होंने एक रिपोर्ट निकाली जहाँ पे कि जो adani group है उस पर एलिगेशंस लगाए कि ये बेसिकली बहुत ज़्यादा फ्रॉड कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा कि हम लोगों की ये लगभग दो साल की इन्वेस्टिगेशन है जिसमें जो स्टॉक मैनिपुलेशन है और जो यहाँ पे अकाउंट फ्रॉड स्कीम्स हैं वो बेसिकली पिछले एक डेकेड से यहाँ पे चल रही है। हालांकि वहीं पे अगर हम लोग न्यूज़ की बात करें जो कि बिजनेस स्टैंडर्ड के अंदर आई है, तो वहाँ पे ये बताया गया है कि जो adani group है उन पे एलिगेशन पहले भी लगे थे, लेकिन ये बेसिकली एक फॉल्स एलिगेशन है क्योंकि इन्होंने कोई भी फैक्ट चेक नहीं करा हिंडनबर्ग रिसर्च ने, क्योंकि ये जो जितने भी आ, मतलब एलिगेशन लगे ये बेसिकली इंडिया के हाई कोर्ट ने ही रिजेक्ट कर दिए थे और ये सारी की सारी मिस इन्फॉर्मेशन है जो भी यहाँ पे बेसलेस तरीके से बताई जा रही है। अब देखो इसमें कौन सही है कौन गलत है हम तो नहीं बोल सकते, लेकिन अगर आपका पैसा adani group में लगा है तो स्टॉप लॉस तो एटलीस्ट लगा लेना, बाकी सब चीज़ें तो ठीक ठाक चली रही। आई होप दोस्तों वीडियो सभी को यहाँ पे पसंद आएगी। दोस्तों अगर वीडियो अगर पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाएं शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरा आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.